क्या कुछ देखा आपने? यहाँ पर रिपोर्टिंग नहीं करने दिया जा रहा, कवरेज नहीं करने दिया जा रहा।
अभी थोड़ी थोड़ी देर पहले दीपेंद्र हुड्डा आए थे, कांग्रेस के जो सांसद हैं, उनको भी अंदर नहीं आने दिया, उनको बीच में डिटेन कर लिया गया। या MEDIA के लोगों को भी अंदर एंट्री नहीं मिली है। या JANTAR MANTAR पर रात का आपको बता दो डेढ़ बज रहा है और इस समय धारा 144 है, पुलिस बल इस बैरिगेट से आगे MEDIA को भी एंट्री नहीं दे रहा है। आप समझ सकते हैं कि किस तरह से हम देश में लोकतंत्र की बात तो कर रहे हैं, लेकिन आज जब देश की बेटियां जब गोल्ड मेडल लाती हैं तब तो प्रधानमंत्री जी साथ में फोटो खिंचवा लेते हैं, लेकिन आज वही लोग जब JANTAR MANTAR पर बैठे तो बताया गया, हमने भी बात की थी, तो दो से तीन लोगों को गंभीर चोट आई है, सर में खून वगैरह भी निकला है, ब्लड वगैरह भी आया है, लेकिन उसके बावजूद भी आप देख रहे हैं कि अंदर मैं दिखा रहा हूँ, बताता हूँ आपको, पीछे एम्बुलेंस खड़ा है, एम्बुलेंस को भी लेके जाया गया, वहां पर गंभीर चोट भी बताई जा रही है कि
मैं भी DELHI के JANTAR MANTAR पर हूं और यहां पर बीते 12 दिनों से आंदोलन चल रहा था, क्योंकि आपको पता होगा कि जो देश की 7 महिला पहलवान हैं वे लोग आकर के यहां पर आंदोलन कर रही थी और जो गंभीर आरोप BJP के सांसद और डब्ल्यूएफआई के जो चीफ हैं BRIJBHUSHANSINGH के ऊपर लगाया था यौन शोषण का आरोप, और लगातार यहां पर इंसाफ की मांग की जा रही थी, लेकिन बृजभूषण के ऊपर कोई कार्रवाई नहीं हुई। सिर्फ खानापूर्ति के लिए DELHIPOLICE ने एफआईआर दर्ज कर ली थी। और आज रात को खबर यही आई तकरीबन 11 बजे कि यहाँ पर बवाल हो गया और जो, अ, एक, अ, पहलवान हैं उनके साथ मारपीट की गई, उनका सर फूट गया और यहाँ पर DELHIPOLICE के तमाम अधिकारी भी पहुंच गए। मैं आपको एक बार दिखा देता हूं, आप एक बार चौतरफा दिखा दीजिए किस तरीके से DELHIPOLICE के तमाम जवान यहाँ पर तैनात कर दिए गए हैं और जो आरोप लगा है DELHIPOLICE पर ही लगा हुआ है। और इसके साथ ही पुलिस द्वारा ये भी बताया गया है कि मालवीय नगर जो विधायक है सोमनाथ भारती, वे यहाँ पर आए हुए थे और वहाँ पर वे अपना बेड लेकर के आए हुए थे और इसके बाद पूरा ब-, बवाल बढ़ता चला गया। और अब यहाँ पर जो इस समय के हालात हैं कि यहाँ पर स्थिति जो है तनावपूर्ण होती हुई दिखाई दे रही है। जो अंदर है वो अंदर है, जो बाहर है वो बाहर ही है। अ, बताइए डीएस, यहाँ पर जो, अ, पूरा म-, क्या कुछ देखा आपने? यहाँ पर रिपोर्टिंग नहीं करने दिया जा रहा, कवरेज नहीं करने दिया जा रहा।
अभी थोड़ी थोड़ी देर पहले दीपेंद्र हुड्डा आए थे, कांग्रेस के जो सांसद हैं, उनको भी अंदर नहीं आने दिया, उनको बीच में डिटेन कर लिया गया। या MEDIA के लोगों को भी अंदर एंट्री नहीं मिली है। या JANTAR MANTAR पर रात का आपको बता दो डेढ़ बज रहा है और इस समय धारा 144 है, पुलिस बल इस बैरिगेट से आगे MEDIA को भी एंट्री नहीं दे रहा है। आप समझ सकते हैं कि किस तरह से हम देश में लोकतंत्र की बात तो कर रहे हैं, लेकिन आज जब देश की बेटियां जब गोल्ड मेडल लाती हैं तब तो प्रधानमंत्री जी साथ में फोटो खिंचवा लेते हैं, लेकिन आज वही लोग जब JANTAR MANTAR पर बैठे तो बताया गया, हमने भी बात की थी, तो दो से तीन लोगों को गंभीर चोट आई है, सर में खून वगैरह भी निकला है, ब्लड वगैरह भी आया है, लेकिन उसके बावजूद भी आप देख रहे हैं कि अंदर मैं दिखा रहा हूँ, बताता हूँ आपको, पीछे एम्बुलेंस खड़ा है, एम्बुलेंस को भी लेके जाया गया, वहां पर गंभीर चोट भी बताई जा रही है कि उनको मेडिकल ट्रीटमेंट की जरूरत है, लेकिन अभी भी MEDIA को अंदर एंट्री नहीं है। आप समझ सकते हैं कि क्या हालत है।
तो एक तरीके से बोलने की आजादी भी छीनी जा रही है क्योंकि MEDIA जो है सच ना दिखाने पाए।
हाँ हाँ, जो जो राइट टू स्पीच का जो मामला है वो पूरी तरह से हनन होता हुआ दिख रहा है।
हाँ, देखिए मैं आपको दिखा देना चाहता हूं कि DELHIPOLICE द्वारा बस को लगाया जा रहा है और जो तमाम लोग अंदर हैं, जो लोग आंदोलन कर रहे थे, उन लोगों को डिटेन भी किया जा सकता है और MEDIA हम लोग हम लोगों को यहीं पर रोक दिया गया है, एंट्री बैन कर दी गई है, आप लोग अब आगे नहीं बढ़ सकते हैं।
यहाँ MEDIA का भी पूरा मामला।
एक बार दिखा दीजिए कि देखिए DELHIPOLICE के तमाम जवान हैं और कई थानों की पुलिस फोर्स को यहाँ पर तैनात किया गया है और जो स्थिति है वो बेहद यहाँ पर खराब होती हुई दिखाई दे रही है। आप देखिए कि अंदर अगर आप देख देख पा, पा रहे होंगे तो अंदर किस तरीके से जो आंदोलनकारी पहलवान हैं वे लोग हैं, इसके साथ ही राजनीतिक पार्टियों के समर्थक भी वहां पर हैं, क्योंकि आपने देखा होगा किस तरीके से जो कांग्रेस की नेता हैं प्रियंका गांधी, इसके साथ ही तमाम जो अपोजिशन के लीडर्स हैं वे लोग आ रहे थे। रॉबर्ट वाड्रा आए हुए थे, पप्पू यादव यहाँ पर आए हुए थे, स्वाति मालीवाल के आने की बात कही जा रही कही जा रही थी। इसके अलावा जो है कि राकेश टिकैत जो किसान नेता, वे लोग भी यहाँ पर आए हुए थे। राकेश टिकैत ने साफ कहा था कि जरूरत पड़ेगी तो ये लोग यहाँ पर अपनी खाट लेकर के आएंगे और वे लोग यहीं पर बैठ जाएंगे और सरकार को वे लोग डोज देने का काम करेंगे। जो पहला डोज सरकार को है इकतालीस दिन में लगना चाहिए, लेकिन दस दिन का वक्त गुजर गया है और हम अपनी खाट लेकर के आएंगे और सरकार का पहला डोज देने का काम करेंगे। यानी कुल मिला जुला करके यही है कि राजनीति का अखाड़ा इसे लगातार बनाने की कोशिश की जा रही थी अपोजिशन के द्वारा, लेकिन आज शाम को जिस तरीके से खबरें आई वो खबरें काफी दर्दनाक है, दुखद है और पुलिस के तमाम आला अधिकारी फिलहाल अंदर जा रहे हैं। मैं आपको दिखाना चाहूंगा, थोड़ा सा हम आगे बढ़ते हैं और हम दिखाते हैं। देख लीजिए एम्बुलेंस की तमाम गाड़ियां लगाई गई हैं और आप देख लीजिए किस तरीके से एसएचओ की गाड़ी है, डीसीपी की गाड़ी है, एसीपी की गाड़ी है, पुलिस जो तमाम रैंक के अधिकारी हैं उन लोगों की गाड़ियों को यहाँ पर लगा दिया गया है। फिलहाल इलाके को छावनी में तब्दील कर दिया गया है, कोई भी नहीं है यहाँ पर, सिर्फ DELHIPOLICE है और MEDIA कर्मी है। लेकिन जो MEDIA कर्मी अंदर हैं उनको अंदर ही रहने दिया जा रहा है, उनको बाहर नहीं आने दिया जा रहा है। और जो लोग बाहर हैं, मैं तो बाहर हूं, तो हम लोगों को अंदर जाने नहीं दिया जा रहा है और कहा जा रहा है कि यहाँ पर धारा एक सौ चौवालीस लगा दी गई है। लेकिन जो, जो इसमें पीड़ित हैं उनका नाम बताया जा रहा है कि दुष्यंत है और उनका सर फूट गया है पूरे बवाल में और इसके साथ ही पूरा पूरी स्थिति तब तनावपूर्ण होती हुई जा रही है। और जो पहलवान हैं उन लोगों का साफ आरोप है, जो हमारे पास खबरें आई हैं, DELHIPOLICE के कुछ जवानों ने शराब के नशे में डंडे से पीटा था और उसी में एक पहलवान का सिर फूट गया, गंभीर रूप से घायल हो गए और उन्हें इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती करा दिया गया है। और तकरीबन एक खबर आई थी हमारे पास ग्यारह बजे और अब रात के डेढ़ बज रहे हैं, यानी ढाई घंटे बीत जाने के बाद भी स्थिति जो है जस की तस बनी हुई है। जितने भी गेट हैं JANTAR MANTAR के, एक गेट ए है, इसके ठीक पीछे गेट है और एक दाहिने हाथ पर गेट है। तीनों जगहों पर बैरिकेड लगा दिया गया है। DELHIPOLICE के तमाम जवानों को तैनात कर दिया गया है। पिछले गेट से जब हमने एंट्री करने की कोशिश की थी तो पुलिस के अधिकारियों ने हमसे यही कहा कि आप अंदर नहीं जा सक-, जा सकते, क्योंकि जो ऊपर के तमाम आला अधिकारी हैं उन लोगों का वैसा आदेश आया हुआ है, आप लोग बाहर से ही रिपोर्टिंग कर सकते हैं, आप अंदर नहीं जा सकते हैं। और जब हम लोग मेन गेट पर आ गए तो भी हम लोग अंदर जाने की कोशिश करते रहे, लेकिन हम लोगों को अंदर नहीं जाने दिया गया। ना जाने क्या पुलिस छुपाना चाहती है, ना जाने किस बात का डर है कि कौन सा सच ऐसा बाहर आ जाएगा। और अभी की जो खबर आ रही है कि जो आम आदमी पार्टी के विधायक हैं अ, मालवीय नगर से सोमनाथ भारती, फिलहाल उनको डिटेन कर लिया गया है। एक और नेता हैं उनको भी डिटेन किया गया है। वहीं गीता फोगाट का ट्वीट भी सामने आ गया है। उन्होंने साफ कहा है कि JANTAR MANTAR पर पुलिस द्वारा पहलवानों पर हमला, जिसमें मेरे छोटे भाई दुष्यंत फोगाट का सिर फोड़ दिया गया है और एक अन्य पहलवान को भी चोट आई है। ये बहुत ही ज़्यादा शर्मनाक है, क्योंकि आपने देखा था किस तरीके से तमाम लोग यहाँ पर आ रहे थे और ऐसा लग रहा था कि आंदोलन जो है विकराल रूप लेगा, बड़ा रूप ले लेगा। और इसके बाद, अ, कहीं ना कहीं MODI सरकार के लिए खतरे की घंटी थी, लेकिन अब जिस तरीके से माहौल बनाया जा रहा है, तमाम लोगों की माने तो आंदोलन को खत्म करने की कोशिश की जा रही है और आंदोलन को खत्म कर दिया जाएगा। क्योंकि आपने देखा था कि जब, अ, शाहीन बाग में, अ, कि किस तरीके से जब सीएनआरसी का आंदोलन हो रहा था, तब भी कुछ इसी तरीके का माहौल बनाया गया था और आंदोलन को पूरी तरीके से खत्म करवा दिया गया था। DELHIPOLICE के तमाम जवान गए थे, तमाम फोर्सेस लगा दी गई थी, कई टीमें लगा दी गई थी। फिलहाल स्थित JANTAR MANTAR भी यही बनती हुई दिखाई दे रही है, क्योंकि आज, अ, बारहवां दिन है और बारहवें दिन आंदोलन को खत्म करवाने की कोशिश की जा रही है। और रात के डेढ़ बजे, अभी मेरे फोन में एक बज करके तीस मिनट हो रहे हैं और मैं आपको लाइव दिखा रहा हूं। मैं चौ-, चौतरफा दिखा देता हूं फिर से एक बार कि देख लीजिए कि, अ, ये पूरा JANTAR MANTAR है। एक बार पूरा जूम करके दिखा दीजिए किस तरीके से DELHIPOLICE के तमाम जवानों की तमाम गाड़ियों को यहाँ पर खड़ा कर दिया गया है और जो भी constable, head constable, ASI, ASI जितने भी रैंक के अधिकारी होते हैं, डीसीपी रैंक तक के अधिकारी फिलहाल यहाँ पर मौजूद हैं। और लगातार हमारी कोशिश यही है कि एक एक, अ, जो घटनाएं यहाँ पर हो रही हैं, जो कहानियां हैं, जो यहाँ पर इंसिडेंट हो रहे हैं, पल पल खबरें लगातार हम आपको देते रहें, आपको बताते रहें। और स्थिति फिलहाल यहाँ की यही है जो हम आपको बता रहे हैं, जो हम आपको दिखाने की लगातार कोशिश कर रहे हैं। हमको तो पहले रोक दिया गया था, बड़ी मुश्किल से हम लोग यहाँ पर आ पाए। आप सोचिए कि मतलब कि बोलने नहीं दिया जा रहा है, आप अंदर नहीं जा सकते हैं, आप अंदर जाएंगे हो सकता है कुछ सच ऐसा बाहर आ जाए जिसको छुपाने की कोशिश पुलिस द्वारा किया जा रहा है। क्या मजबूरियां हैं मुझे खुद नहीं पता, लेकिन DELHIPOLICE ने फिलहाल रोक दिया है।
आप लोग जहां से भी देख रहे हैं, आप लोग हमें जरूर बताइएगा। धन्यवाद।
NATIONAL DASTAK की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो NATIONAL DASTAK को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। NATIONAL DASTAK को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।